हेलो बहनों एवं भाइयों, नमस्ते। Sajjan Food Journey में आप सबका स्वागत है। साथियों, आज हम बनाएंगे मूली का हलवा। तो आपको दिखाते हैं कि मूली का हलवा कैसे बनता है और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है साथियों। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। दो मूली मैंने ये ली है, इनका ये छिक्कल ऊपर से देखिए इस तरीके से हटा देंगे, पतला पतला सा ऊपर से हटाएंगे, अच्छे से इसको ऊपर से साफ कर लेंगे। ये देखिए, ये इसको छील लिया। इसी तरीके से दूसरी मूली छील लेंगे। ये दोनों मूलियाँ छील ली हैं, इसका डंठल ऊपर का हटा देंगे और नीचे से भी। उसके बाद में इसको साथियों कद्दूकस करना है, कद्दूकस करेंगे। ये देखिए इसके डंठल हटा दिए हैं और इसको जो है कद्दूकस कर लेंगे। और कद्दूकस के मोटे वाले छेद से ये देखिए उससे कद्दूकस करेंगे। मोटा मोटा कद्दूकस करना है, जैसे गाजर का करते हैं ना, गाजर का हलवा बनाते हैं, उसी तरीके से इसको भी मोटा मोटा कद्दूकस करेंगे। इस तरीके से आसानी से इसको कर लेंगे। दोनों मूली जो है हम दो मूली का बना रहे हैं। ये देखिए इसको कद्दूकस कर लिया है और इसका पानी साथियों निकाल देंगे, निचोड़ देंगे, पानी इसका निचोड़ देंगे हाथ से। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से निकालना है। और मूली छील करके हमने धुल ली थी, इसलिए अब इसको धुलने की ज़रूरत नहीं है। अब इसका पानी के लिए जो मूली में पानी बहुत होता है इसको निकाल देना, नहीं तो पकाने में बहुत टाइम लगेगा। ये देखिए इस तरीके से पानी इसका निकाल देंगे। और निकाल करके अलग प्लेट में एक इसको रख लेंगे। ये देखिए इसका अच्छे से पानी जितना हाथ से ताकत लगा कर निकल सकता था उतना निकाल दिया है। बाकी जब इसको भूनेंगे तो ये जल जाएगा। ये देखिए सारा इसका पानी निकाल करके एक प्लेट में रख लिया है। और बहुत ही साथियों मूली का हलवा बहुत अच्छा बनता है। आप बस देखते रहिए वीडियो, बहुत बढ़िया बनेगा। ये देखिए एक बर्तन में मैंने पानी लिया है, इसको गर्म होने मूली को साथियों उबालेंगे, चार से पाँच मिनट तक इसको उबाल लेंगे।
अच्छे से इसको पका लेंगे, बहुत गलाना नहीं है। चार से पाँच मिनट तक इसको पकने देना है, इससे ज़्यादा नहीं। और खुले बर्तन में पकाना है, कुकर में नहीं पकाना है, ताकि इसके जो लच्छे हैं ये बने रहें और इसका जो कड़ुआपन है वो हल्का सा उबालने से निकल जाएगा और ये पक भी जाएगी। ये देखिए, इसको चलाते रहेंगे इस तरीके से। चार मिनट हो गए हैं साथियों इसको। ये देखिए, अब ये अच्छे से बहुत नहीं गला है लेकिन पक गया है, नाइन्टी परसेंट ये पक चुका है। ये देखिए, अब बहुत नहीं पकाना है, अस्सी से नब्बे परसेंट तक इसको पकाना है। और उसके बाद इसको जो है एक छन्नी में साथियों निकालेंगे, नीचे एक बर्तन रखेंगे, ऊपर से बड़ी सी छन्नी रखेंगे, उसी में इसको रख देंगे ताकि इसका जो पानी है वो सारा निचुड़ करके बर्तन में चला जाए। और उसके बाद में मैं आपको बताता हूँ कि क्या करना है। ये देखिए, इस तरीके से निकाल लेंगे। ये बड़ी सी छन्नी हमारे पास, नीचे एक भगोना रख दिया उसमें छोटा सा, सारा पानी उसमें चला जाएगा। ये इस तरीके से इसको निकाल लेंगे। ये देखिए छन्नी में बढ़िया सा, अब इसको थोड़ी देर ठंडा होने। इसको बनाने के लिए साथियों ये देखिए मैंने किशमिश ली है, बादाम लिया है, काजू लिया है और इलायची ली है और पिस्ता लिया है। पिस्ते का छिक्का हटा दे। और देखिए सारी चीज़ें हमने बारीक काट ली हैं, किशमिश नहीं काटी, इलायची के दाने निकाल लिए हैं, उनको थोड़ा सा क्रश कर लिया है। ये हमने देखिए चीनी ली है, पचास ग्राम चीनी है ये, ज़्यादा नहीं मैंने ली है, आधा बाउल है। और इसको बनाने के लिए देखिए मैंने खोया लिया है, खोया को जो है हमने कद्दूकस कर लिया है, ये देखिए। और ये साथियों इसमें मैं गाय का खोया इस्तेमाल कर रहा हूँ, बहुत अच्छा इससे बनेगा। ये देखिए अब ये ठंडा हो चुका, जो मूली थी हमने उबाल के छन्नी में रखी थी, इसको इस तरीके से गिलास लेंगे, उसकी पेंदी से दबा दबा के इसका पानी निकाल देंगे, निचोड़ देंगे अच्छे से। ये देखिए, ये इसका मूली का पानी अच्छे से निकाल दिया। अब साथियों जो है कढ़ाई एक लेंगे, ये देखिए मैंने गैस पे रख दी है, इसको गर्म होने देंगे और देसी घी डालेंगे इसमें। देसी घी में बनाएंगे हलवा। जब ये घी गर्म हो जाएगा तो इसमें जो मूली हमने उबाल करके रखी है वो इसमें डालेंगे और पकाएंगे। ये देखिए इस तरीके से ये मूली है, इसको अब इसमें भूनेंगे। तीन से चार मिनट तक इसको भूनेंगे, क्योंकि ये पक चुकी है, बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। भूनना है केवल, इसका पानी जो है वो जल जाए, जो थोड़ा बहुत बचा हुआ हो, और ये भुरभुरा हो जाए, मूली जो है भुरभुरी हो जाए बिल्कुल। ये देखिए इस तरीके से चला चला के इसको भून लेंगे बढ़िया। अभी देखिए कि इसका कलर भी चेंज हो जाएगा, जब ये पक जाएगा तो थोड़ा सा गोल्डन कलर आएगा इसका। इसमें साथियों चीनी डाल देंगे, जो हमने चीनी ली थी आधा बाउल वो डाल देंगे। चीनी आप स्वाद के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ये ध्यान रखें। साथियों बिल्कुल बहुत अच्छी डिश है और आप इसको अपने घर में बनाइए, देखिएगा बहुत अच्छी बनती। देखिए इसका कलर वाइट से गोल्डन की तरफ जा रहा है, चेंज हो रहा है, है? अभी बहुत अच्छा इसका कलर आ जाएगा। और इसका जो मूली में पानी था वो भी जल गया है लगभग, थोड़ा सा और पकाएंगे। ये देखिए आ कितना बढ़िया कलर आया है इसका। अब साथियों देखिए पक गए। अब इसमें हम डाल देंगे खोया, मावा इसमें डालेंगे। ये गाय का मावा इस्तेमाल कर रहे हैं, हमने बताया था आपको। दो मुट्ठी इसमें हमने खोया डाला है। खोया डाल करके भी दो तीन मिनट तक पकाएंगे इसको अच्छे से। उसके बाद जो है इसमें थोड़ा सा खोया और ज़रूरत पड़ रही है, मुझे लग रहा है, महसूस हो रहा है, तो एक मुट्ठी और डाल देंगे, क्योंकि खोए का भी टेस्ट हलवे में ज़बरदस्त आता है, बगैर खोए के हलवा अधूरा रहता है। ये देखिए अब इसमें साथियों कटे हुए मेवा डाल देंगे। ये हमने इसमें पिस्ता डाल दिया है। ये देखिए किशमिश डाल डाल दी है। ये बादाम हमने काट के रखे थे वो डाल दिए हैं। ये देखिए काजू काट के रखे थे वो डाल दिए। अब इसको चलाएंगे। इलायची के दाने साथियों थोड़ा सा बाद में डालेंगे, पहले ये सब पका लेंगे।
इलायची के दानों की बहुत अच्छी खुशबू आती है साथियों, इसलिए इलायची के दाने अवश्य डालें। ये देखिए बिल्कुल फिट है। अभी इसमें इलायची का दाना जो है लिया था, पीस लिया था उसका हल्का सामने, वो डाल दिया है इसमें और इसको मिक्स कर देंगे। अब साथियों इसे बहुत अच्छी खुशबू हलवे से आने लगी है, बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है। ये देखिए हलवा बिल्कुल बन करके रेडी है। इसको एक प्लेट में साथियों सर्व कर लेंगे। ये मूली का हलवा है। आप अगर खाएंगे इस तरीके से बन-, बनाएंगे तो आपके दोस्त मित्र पहचान ही नहीं पाएंगे आपने ये किस चीज़ का हलवा बनाया है। पहचानना मुश्किल हो जाएगा उनको। और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, बहुत लाजवाब बनता है और ये पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ये हलवा पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त हलवा बन करके तैयार है साथियों। ये देखिए इसका कितना अच्छा कलर आया। तो साथियों ये देखिए हलवा रेडी है। और अगर आपको मेरा बनाने का तरीका अच्छा लगा हो तो कृपया मेरे वीडियो को लाइक करें। अगर साथियों चैनल पर नए हों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो देखने के लिए साथियों आपको बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को नमस्कार।